अभी नहीं, दीपक स्कूल से लौटते ही चिल्लाया।
माँ, भूख लगी है, कुछ खाने को दो, फिर मुझे खेलने जाना है।
माँ बोली, हाँ बेटा, अभी दूध देती हूँ, कुछ खाने को देती हूँ। तुम पहले हाथ मुँह धो लो, अपनी चीज़ें ठीक से रख दो। तैयार होकर आ जाओ। दीपक झट से दौड़कर आया और बोला,
माँ, मैंने हाथ मुँह धो लिया, लाओ कुछ खाने को दो।
माँ ने पूछा, तुमने साबुन से हाथ धोए?
नहीं, अच्छी तरह पानी से धो लिए।
माँ ने कहा, तुम खेलने जाने के लिए उतावले हो, फिर भी बाहर जाने से पहले सारे काम ठीक से कर लो, जल्दबाजी ना करो। दीपक फिर हाथ धोने गया। माँ उसके कमरे में गईं। स्कूल बैग औंधा पड़ा था, आधा खुला हुआ। दोनों जूते कमरे के बीच में पड़े थे। कमीज गठरी की तरह बिस्तर पर पड़ी थी। लंच का डिब्बा एक कोने में, पानी की बोतल दूसरे कोने में। बिस्तर की पाटी से मोजे लटक रहे थे। दीपक हाथ धोकर आया तो माँ ने पूछा, बेटा, तुमने अपनी सारी चीज़ें इधर-उधर बिखेर दी, कोई चीज़ अपनी जगह नहीं रखी। क्या सब चीज़ें ठीक से नहीं रखनी चाहिए? लंच का डिब्बा और पानी की बोतल दोनों को रसोई घर में रखना चाहिए। जूतों को तरीके से रखना चाहिए। मोजे घर आते ही धोने में डाल दो। देखो तुम्हारे कमरे का हाल, ऐसे कैसे बाहर जा सकते हो? दीपक खिसिया कर बोला।
माँ, सब दोस्त आ गए होंगे, मुझे जल्दी जाना है खेलने, मैं सब चीज़ें लौट कर ठीक कर दूँगा।
माँ बोली, बेटा, हर काम समय पर करना ज़रूरी है। काम को बीच में छोड़ना ठीक नहीं है। क्या कभी खाना आधा छोड़कर दूसरा काम करते हो? दीपक बोला।
नहीं, मैं समझ गया, मैं कमरा ठीक करके ही जाऊँगा।
माँ बोली, बहुत अच्छे बच्चे हो, बहुत समझदार भी हो।